इस वीडियो में वैसे स्टूडेंट जो खासकर Jamia Millia Islamia किसी भी कोर्स में Jamia के एडमिशन फॉर्म 2023 का फिल करना चाहते हैं, किस तरीके से फॉर्म फिल करेंगे उसके बारे में। अभी मैंने कुछ देर पहले एक वीडियो बनाया था, लेकिन पता नहीं शायद कुछ लोगों ने रिपोर्ट कर दिया था, वो वीडियो डिलीट हो गया। इस वजह से मुझे फिर से वीडियोज़ बनाना पड़ रहा है। Jamia का फॉर्म कैसे फिल करें। हाँ, हालांकि ये हो गया कुछ कुछ इन्फॉर्मेशन हिडन रहेगा, लाइक शायद उस वजह से भी आ, मतलब जो है वीडियो डिलीट हो जा रहा है या यूट्यूब रिमूव कर दे रही है। खैर वो हम बाद में अपील वाला जो भी चीज़ है वो देखेंगे। अभी फ़िलहाल आपको फॉर्म कैसे फिल करना है, आपको गूगल पे जाना है, J M I C U search करेंगे, एडमिशन वाले सेक्शन में ये लिंक दिखेगा। इस लिंक के थ्रू Jamia का आप किसी भी कोर्स में फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं एक्सेप्ट स्कूल, जैसे कि B A political science, B B B com, B A M S W, जितने भी कोर्स हैं, बी टेक हो, उन सभी कोर्स के लिए आपको इस प्रोसेस से आना पड़ेगा। इसके बाद आपके मोबाइल वाले सेक्शन में ही न्यू रजिस्ट्रेशन का आइकन दिख रहा होगा, आपको इस पर सिंपली क्लिक करना है। यहाँ पे जैसे जब क्लिक करेंगे एक न्यू आइकन इस तरीके से अभी ओपन होगा। अभी थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। जैसे वो इस तरीके से ओपन होगा, यहाँ पर आपको अपना नाम डालना है, डेट ऑफ बर्थ डालना है, जेंडर डालना है, father's name, mother's name, email ID, अपना एक पासवर्ड करेंगे। अब उसके बाद नेक्स्ट अगर हम बात करें तो यहाँ पे मोबाइल नंबर और ये कैप्चा डाल के यहाँ पे डाल लेंगे और उसके बाद आपको यहाँ पे साइन अप बार पे क्लिक कर देना है। जैसे जब इस पर क्लिक करेंगे तो अभी जो है एक स्टेप बाय स्टेप करके थोड़ा कुछ डिटेल में शो करते हैं, बाकी डिटेल हिडन रहेगा। इसलिए रहेगा क्योंकि बार बार सिक्योरिटी रीजन से वो जो है बार बार वीडियो डिलीट हो जा रहा है, तो मुझे भी टाइम भी ज़्यादा लग जा रहा है, तो इस वजह से कुछ कुछ हिडन रहेगा। बाकी तो आप समझदार है, यहाँ पे आप अपना नाम लिख दीजिएगा, फुल नेम, और फादर्स नेम हो गया लिख दीजिएगा, मदर्स नेम हो गया, ईमेल आईडी और एक पासवर्ड बना के ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर यहाँ पे कैप्चर डाल के वो कर देंगे। बस मैं सिक्योरिटी रीजन से हाइड कर रहा हूँ। यहाँ पे अपना नाम डाला है स्टूडेंट का, डेट ऑफ बर्थ, उसके बाद जेंडर, उसके बाद यहाँ पे फादर्स नेम, मदर्स नेम जो भी है, ईमेल आईडी डाल करिए, पासवर्ड डालिए। पासवर्ड में जो भी नाम है एट द रेट करिएगा तो स्ट्रॉन्ग हो जाएगा, पासवर्ड ढंग का डालिएगा। और ये जो कैप्चा है एज इट इज़ डालेंगे हम, इसको स्क्रॉल करते हुए नीचे जाते हैं हल्का। यहाँ पे ये जो कैप्चा मैंने एज इट यहाँ पे डाल दिया। अब इसके बाद साइन अप बार पे क्लिक करेंगे। जैसे जब साइन अप बार पे क्लिक करेंगे इस तरीके से आइकन दिखेगा। यहाँ पे आपका ईमेल आईडी दिखेगा, एप्लीकेंट का नाम जो आपने फॉर्म अप्लाई किया है, डेट ऑफ बर्थ आपका दिखेगा, यहाँ पे आपका जेंडर, यहाँ पे आपका फादर्स नेम, यहाँ पे आपका मदर्स नेम और इसके बाद एप्लीके या आपका मोबाइल नंबर जो डाले वो। अब इसके बाद अगर आपको लगता है कि ये डिटेल गलत है तो चेंज बार पे क्लिक करके चेंज कर लीजिए, वरना अगर लगता है आपका ये डिटेल करेक्ट है तो आपको कन्फर्म बार पे क्लिक कर देना है। इस पर जैसे जब क्लिक करेंगे तो फिर से इस तरीके का आइकन जो मुझे दिख रहा है एज इट इज़ आपको दिखेगा। अब यहाँ पे क्या दिख रहा है, you are requested to check your email and S M S for O T P, यानी आपके ऊपर एक ईमेल गया, आपके मेल पे गया है। यहाँ पे ये भी कह registration for Jamia Millia online application form has been accepted, accept हो चुका है। आपके पास एक ईमेल गया है, ईमेल बेसिकली एडमिन का नाम से गया है और उस ईमेल पे आपको जाके क्लिक करके वेरीफाई करना लिखा होगा, क्लिक here to verify लिखा होगा। उस पर जैसे जब क्लिक करेंगे तो आपका वेरीफाई हो जाएगा और सिंपली फिर से डायरेक्ट साइन इन करके फॉर्म फिल कर सकेंगे। तो अभी मैं आपको सिंपली मेल दिखाता हूँ।
मेल पे आएंगे तो आपका इस तरीके से दिख रहा होगा, जैसे कि एक तो आपका एडमिन के नाम से मेल आया होगा और इसके बाद यहाँ पे आपका नेम और ईमेल आईडी और पासवर्ड यहाँ पे दिख रहा होगा। इसके बाद आपको कुछ नहीं करना, मेल वाले सेक्शन पर जाने के बाद आपको क्लिक है टू वेरीफाई पे क्लिक कर देना है। जैसे जब वेरीफाई पे क्लिक करेंगे आपका आईडी वेरीफाई हो जाएगा। अब आपको डायरेक्ट लॉगिन पे जैसे जब इस पर क्लिक करेंगे तो किस तरीके से दिखेगा मैं आपको दिखाता हूँ। क्लिक करते ही इस तरीके से आइकन दिख जाएगा, your account has been activated, you can now log in with your email ID and password. आप सिंपली क्या करेंगे, यहाँ पे लॉगिन वाले पैनल पे क्लिक कर सकते हैं, वरना डायरेक्ट साइन इन वाले पैनल पे भी क्लिक करते हैं, आपके चॉइस है जिस किसी पे भी। जैसे जब लॉगिन पे क्लिक करेंगे तो देखिए इस तरीके से आइकन आ जाएगा। अब इसके बाद कुछ नहीं करना है, सिंपली डायरेक्ट साइन इन वाले बटन पे क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको अपना जो ईमेल बनाए है वो पासवर्ड डाल के सबमिट बार पे क्लिक कर देना है। सबसे आसान तरीका ये है, इसके बाद और कुछ नहीं, पहले हम ईमेल आईडी और पासवर्ड वो डाल देते हैं। यहाँ पे हमने ईमेल आईडी डाल दिया है। अब इसके बाद हम यहाँ पे पासवर्ड डालें। इसके बाद सबसे पहले सबमिट बार पे क्लिक करेंगे। इस पर जैसे जब क्लिक करेंगे तो फिर से एक न्यू आइकन ओपन होगा। इस तरीके का आपका आइकन दिखेगा, डैशबोर्ड दिख रहा होगा। अब इसके बाद कुछ नहीं करना है, सबसे पहले माई एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक करना है। इस पर जैसे जब क्लिक करेंगे फिर इस तरीके का आइकन दिखेगा। अब अगर मान लीजिए आपको यूजी कोर्स में अप्लाई करना है तो इसी वाले पे ही या पीजी कोर्स पे भी, जिस किसी भी के लिए आपको सबसे पहले इस पर गुजरना है, उसके बाद इसको सेलेक्ट करना है। अब जैसे मान लीजिए कि पॉलिटिकल साइंस के लिए अप्लाई करना है तो आपको यहाँ से यूजी सेलेक्ट करना, यानी बैचलर सेलेक्ट करना पड़ेगा। और बैचलर में भी किस कोर्स में अप्लाई करना चाहते हैं, जैसे पॉलिटिकल साइंस तो पॉलिटिकल साइंस सेलेक्ट कर लीजिए। ये जो भी कोर्स है, जो कोर्स आपके चॉइस होंगे, उसके बाद प्रोसीड बार पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करते ही आपको यहाँ पे ऐड का बटन दिख रहा है, इस पर टिक करना है। क्लिक करते ही आपको यहाँ पे ऐड कोर्स का आइकन दिख रहा है, इस पर क्लिक कर देना है। जैसे जब इस पर क्लिक करेंगे तो एक न्यू आइकन इस तरीके से ओपन हो जाएगा। इसके बाद सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे एप्लीकेशन डिटेल वाला आइकन दिख रहा है, इस पर सिंपली क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपको इस तरीके का आइकन दिखेगा। इसके बाद जो है कुछ नहीं करना है, यहाँ पे सबसे पहले आपको अपना कैटेगरी चूज़ करना है, नेशनैलिटी चूज़ करेंगे, ब्लड ग्रुप अपना डालेंगे, गार्जियन का नाम, उसके बाद गार्जियन का मोबाइल नंबर, इसके बाद अपना रिलीजन चूज़ करेंगे। चूज़ करने का बड़ा आसान तरीका है, कुछ कुछ मैं आपको दिखा दूंगा। जैसे अब अगर हम सिंपली इसी की ही बात करें तो देखिए नेशनैलिटी में आप इस पर नेशनैलिटी पे क्लिक करके इंडियन सेलेक्ट कर लीजिए। ब्लड ग्रुप पे जो भी है आपका, जो भी है वो आपका उसे सेलेक्ट कर लीजिए। गार्जियन नेम अपना नाम डाल दीजिए, जो भी मतलब अपना नाम नहीं अपने ही का। इसके अलावा बाकी जो भी है आप उस हिसाब से अपना डिटेल डाल करके यहाँ पे सब अपने हिसाब से फिल कर लीजिएगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर डालना मैंडेटरी है, वो आपको डालना पड़ेगा। ने और यही इसी हिसाब से जो भी डिटेल है एक बार क्रॉस चेक कर लीजिएगा। उसके बाद जो है जो भी आपके लाइक कोर्स से रिलेटेड डेटा है वो उसी हिसाब से आपको यहाँ पे डालना पड़ेगा। इसमें आपको अपना Jamia Millia इस्लामिया, आप अपने जैसे क्या कह रहा है, name of the institute from where the qualifying degree, तो जहाँ से आपने अगर ट्वेल्थ किया है तो उस स्कूल का नाम, या ग्रेजुएशन जहाँ से किया है उसका नाम मेंशन कर दें। हमने एग्जांपल के तौर पे Jamia सिर्फ डाल दिया, आप अपने हिसाब से डाल दीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे अपना आधार नंबर डालने के बाद आपको लास्ट में स्क्रॉल करते हुए नीचे जाना है। इसके बाद आपको परमानेंट एड्रेस आपका डालना है। परमानेंट एड्रेस जो भी है वो अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लीजिए। अगर परमानेंट एड्रेस और वो दोनों सेम है, यहाँ पे आप अपना प्रेजेंट एड्रेस डाल दीजिएगा। प्रेजेंट एड्रेस मैं आपको बता दूं, आपका घर का नाम अगर है तो, या बिल्डिंग नेम है तो, या गांव का नाम, डाल सकते हैं, लेकिन घर का नाम है वो डालिए, ज़्यादा बेटर है। लैंडमार्क में अपना गांव का नाम डाल सकते हैं, इसमें भी अपना गांव का नाम डालिएगा। पोस्ट ऑफिस मेंशन कर दीजिएगा क्या है पोस्ट ऑफिस। इसके अलावा आप किस स्टेट से हैं वो मेंशन कर दीजिएगा, जिस स्टेट से भी है वो अपना मेंशन कर दीजिएगा। इसके अलावा कौन सा डिस्ट्रिक्ट है वो डिस्ट्रिक्ट लिख देंगे, पिन कोड डाल देंगे, मोबाइल नंबर फिर से पेरेंट या गार्जियन का, और उसके बाद ये ऐसे ही वैकेंट रहने दें। अब इसके बाद हल्का सा स्क्रॉल करते हुए आएंगे तो अगर बाय the way दोनों मतलब करस्पॉन्डेंस एड्रेस और परमानेंट दोनों सेम है तो इस पर टिक करिए, ज़्यादा बेटर है। और हम तो सजेस्ट करेंगे इसी पे टिक कर दीजिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने कुछ बेसिक डिटेल डाल दिया, बाकी हिडन इसलिए just because of security reason. अब इसके बाद मैं कुछ नहीं करूँ, यहाँ पे देख रहे हैं सेम पे इस पर क्लिक करके, यानी मेरे दोनों एड्रेस करस्पॉन्डेंस और ये दोनों सेम, इसलिए मैं इस पर क्लिक कर दूंगा। इसमें कोई इशू नहीं होना चाहिए, मैंने आपको क्लियरली समझा दिया है। दोनों एड्रेस आपका सेम रहने के बाद आपको यहाँ पे ईमेल आईडी और अपना मोबाइल नंबर दिख रहा होगा। अब इसके बाद आपको सेव एंड प्रोसीड पे क्लिक करेंगे। इस पर जैसे जब क्लिक करेंगे एक न्यू आइकन ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आने के बाद आपको सबसे पहले क्या करना है, अपना फोटो अपलोड करना है और अपना सिग्नेचर अपलोड करने के लिए इस पर क्लिक करके फोटो सेलेक्ट करेंगे और अपलोड फोटो पे क्लिक करेंगे तो अपलोड हो जाएगा। तो अभी हम सिंपली सबसे पहले चूज फाइल पे चले जाते हैं। यहाँ पर हमने फोटो भी अपलोड कर दिया, सिग्नेचर भी अपलोड कर दिया। अपलोड करने का प्रोसीजर यहाँ से पहले सेलेक्ट कर लीजिए फाइल जाकर और अपलोड फोटो पे क्लिक करेंगे, अपलोड हो जाएगा। इस तरीके से आप सिग्नेचर भी कर लेंगे। इसके बाद प्रोसीड टू सेक्शन पे इस सेव एंड प्रोसीड पे क्लिक करेंगे। जैसे जब इस पर क्लिक करेंगे इस तरीके से आइकन दिख रहा होगा। अब इसके बाद देखिए यहाँ पे दो बातें हैं, कोई स्टूडेंट ऐसे भी होंगे जो अपना पहले बोर्ड मेंशन कर दिएगा, सीबीएसई बोर्ड से सीबीएसई मेंशन कर, जो भी बोर्ड है वो मेंशन कर दिएगा। और कब आप पास आउट हुए, अगर 2023 में पास हुए तो 2023 मेंशन, 2022 में पास हुए तो 2022। लेकिन जो 2023 में पास हुए उनको ज़्यादा डिटेल डालने की जरूरत नहीं। यहाँ पे अपना कॉलेज का नाम, इसके बाद ये सब वैकेंट छोड़ देना है। लेकिन अगर कोई स्टूडेंट 2022 में पास हुए तो उनको जो है अपना कॉलेज का नाम, डिवीजन, वो सारी चीज़ें बताना पड़ेगा। साथ ही आप देखिए जो इस 2023 में पास हुए उनको रिजल्ट not awaited पे क्लिक करना होगा, रिजल्ट अवेटेड पे क्लिक करना होगा। लेकिन जो स्टूडेंट पास हो चुके हैं उनको सारा डिटेल डालने के बाद save and space save and proceed वाले बटन पे क्लिक करेंगे, करना होगा। तो इस पर जैसे जब क्लिक करेंगे यानी कि डिटेल डालने के बाद यहाँ पे आप अपना स्कूल कॉलेज नाम डाल दीजिएगा। इसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, जो जो 2023 में पास हो उनको इस पर क्लिक करना है। इस पर जैसे जब क्लिक करेंगे इस तरीके से आइकन दिखेगा। इसके बाद आपको ओके पे क्लिक कर देना है यहाँ पे। इसके बाद इस तरीके का आइकन दिख जाएगा जो मुझे दिख रहा है। अब इसके बाद कुछ नहीं करना है, बात यहाँ पे यही है, आपको डायरेक्टली सेव एंड प्रोसीड पे जाना है। किन स्टूडेंट को जो 2023 में पास हो रहे हैं, बट जो 2022 में हो रहे हैं उनको यहाँ पे अपलोड करने का आइकन आ जाएगा पीडीएफ, और अपलोड करना पड़ेगा, अपलोड टाइप, सर्टिफिकेट का नंबर बताना पड़ेगा। उसके बाद फिर आप सेव एंड प्रोसीड पे जाएंगे। तो कौन किन स्टूडेंट को जो 2022 में पास हुए उनके लिए सर्टिफिकेट अपलोड करना पड़ेगा। अगर ट्वेल्थ का जिस भी है, जैसे मान लीजिए कोई बीए में अप्लाई करना चाहते हैं उनको ट्वेल्थ का अपलोड करना पड़ेगा। जो मान लीजिए मास्टर्स में अप्लाई करना चाहते हैं उनको ग्रेजुएशन का मार्कशीट अपलोड करना पड़ेगा। इस तरीके से उसी हिसाब से आपको अपना एलिजिबिलिटी के अकॉर्डिंग मार्कशीट अपलोड करना पड़ेगा। कौन स्टूडेंट को जो 2022 में पास हो रहे हैं, जो 2023 में उनको अपलोड करने की जरूरत नहीं है। तो अब हम यहाँ पे सेव एंड प्रोसीड पे क्लिक करते हैं। क्लिक कर लेने के बाद इस तरीके से आइकन देगा। एक तो सबसे पहले एक आपका सेंटर जो होगा वो दिल्ली होगा। उसके बाद यहाँ पे कैटेगरी चूज़ करना है। कैटेगरी में सिंपल सी बात है, जो मुस्लिम है और जो जिनका कैटेगरी जो जैसे कि शेख सैयद पठान मलिक है वो मुस्लिम चूज़ कर लेंगे। और यहाँ पे जो जनरल है बेसिकली नॉन मुस्लिम के लिए जनरल है, जो मुस्लिम स्टूडेंट वो अपने हिसाब से चूज़ कर लेंगे। इसके बाद अपना प्रेफरेंस डाल दीजिए। प्रेफरेंस डालने के बाद यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। जैसे जब इस पर क्लिक करेंगे तो एक पेज इस तरीके से आ जाएगा। इसके बाद आपको इस पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपको कंफर्म एंड सबमिट वाले बटन पे क्लिक करना है। जैसे जब इस पर क्लिक करेंगे तो इसका मतलब आपका फॉर्म जो है सबमिट हो चुका है। अब इसके बाद आपको प्रोसीड टू पेमेंट पे क्लिक करना है। इसके बाद इस तरीके से आइकन दिख रहा होगा। अब इसके बाद कुछ नहीं करना है। यहाँ पे आप अपना पेमेंट टाइप सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट कर लेने के बाद आपको यहाँ पे यहाँ पे पेमेंट टाइप में ऑनलाइन सेलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद आप अपना डेबिट कार्ड सेलेक्ट कर लीजिएगा पेमेंट करने के लिए। इसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, प्रोसीड टू पे वाला आइकन पे क्लिक करना है। यहाँ पे इस तरीके से आइकन शो कर रहा होगा। आप इसके बाद कुछ करना है नहीं, यहाँ पे पे नाउ पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपको अपना डेबिट कार्ड का डिटेल डालना पड़ेगा। डेबिट कार्ड का डिटेल डालते ही आपके मोबाइल पे ओटीपी जाएंगे। वो डेबिट कार्ड में जैसे आपका एटीएम नंबर, उसके बाद जो है वो पिन नंबर होता है वो डालना पड़ता है। उसके बाद ओटीपी डालेंगे, ओटीपी डालते ही फॉर्म आपका फिल हो जाएगा। और सिंपली अभी हम पे नाउ पे क्लिक करके दिखाते भी आपको। देखिए इस तरीके से आइकन शो कर रहा है। यहाँ पे आपको इस पर क्लिक करके अपना पेमेंट कार्ड का डिटेल डालना पड़ेगा, ये डेबिट कार्ड का डिटेल डालना पड़ेगा। जैसे जब इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे अपना सारा डिटेल, एक्सपायरी डेट और एटीएम का जो है उसका नंबर चौदह डिजिट का वो सीबी नंबर, और इसके बाद जो है इस पे नाउ पे क्लिक करके आप पेमेंट कर देंगे। पेमेंट करते ही ये फाइनल एक पेज आ जाएगा। उसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, बैक हो करके फिर से अपना आईडी पे चला जाएगा। अगले दिन फिर से एक वीडियो बनाएंगे कि आप अगर फॉर्म फिल कर दिए हैं तो आपको किस तरीके से आइकन शो कर रहा होगा, आपको पता चल जाएगा। बाकी इससे रिलेटेड कोई भी क्वेरी होगा कमेंट करिएगा। Thank you. मैं फिर से कह दूँ, हर किसी का कोर्स का फॉर्म अप्लाई करने के ही प्रोसेस कोई अलग नहीं है। आप मल्टीपल फॉर्म कैसे अप्लाई करेंगे उस पर भी हम वीडियो बना देंगे।